Hello friends, welcome to my channel ICTByruchi. आज हम फ़ोन पे MS Word की ऐप को चलाना सीखेंगे। शुरू करने से पहले I will request कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कुछ भी डाउट है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
Phone पे माइक्रोसॉफ्ट की ऐप को डालने के लिए आप प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाकर हमको लिखना है MS Word. MS Word लिखने के बाद यह वाली इस लोगों की जिसमें डब्ल्यू और ब्लू कलर से लिखा हुआ है, आपको इस वाली ऐप को इंस्टॉल करना है। मेरे में ये पहले से इंस्टॉल है तो ओपन लिखा आ रहा है, मैंने इसे ओपन करा। ओपन करते ही आपका साइन इन, साइन अप या साइन अप लेटर का ऑप्शन आएगा। अगर आपका अकाउंट है तो आप साइन इन कर लीजिए, अगर आपका अकाउंट नहीं है, आपको साइन अप करना है तो आप अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी डालिएगा, ओटीपी आएगा, आप उससे साइन अप कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप उसको स्किप कर सकते हैं साइन अप लेटर से। यह सब करने के बाद आपकी ये वाली स्क्रीन आएगी, उसमें तीन टैब होंगे, recent, shared and open. Recent से आपकी उन वाले ऐप्स की उन वाली डॉक्यूमेंट्स का नाम लिखा आएगा जो आपने अभी रिसेंटली बनाए हैं। शेयर्ड से उन वाले डॉक्यूमेंट्स का नाम आएगा जो आपने क्लाउड पे शेयर करे हैं। ओपन से आपने आपको लोकेशंस बता रहा है, रिसेंट पे या वन ड्राइव के या इस वाले डिवाइस पर या आपके गूगल ड्राइव पे या क्लाउड स्टोरेज पे। आप कहीं पर भी उस लोकेशन को ट्रेस करके, यहाँ तक कि जैसे कि आपने मान लीजिए आपने लैपटॉप पे अपनी कोई MS Word का आपने डॉक्यूमेंट बनाया है, तो आप उसने आपने उसको वन ड्राइव पे सेव कर दिया, तो आप उस वाले डॉक्यूमेंट को जो आपने लैपटॉप कंप्यूटर पे बनाया है आप उसको अभी अपने फ़ोन पे ओपन कर सकते हैं, ठीक है, यूजिंग these options. नया डॉक्यूमेंट, ब्लैंक डॉक्यूमेंट बनाने के लिए हम प्लस पे क्लिक करेंगे। प्लस पे क्लिक करते ही आप देखिए यहाँ पे बहुत सारी थीम्स आ गई है। Blank document, take notes, make a list, journal, newsletter, modern paper, catalogue, resume की, बेसिक सीवी। तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आपको जिस प्रकार की आपको थीम लेनी है आप वो ले सकते हैं। अभी हम स्टार्टिंग में ब्लैंक लेंगे क्योंकि हम क्या बनाएंगे आज MS Word में हम सिंपल बिल्कुल स्टार्टिंग का my self के ऊपर फाइव लाइंस लिखेंगे और उसे सेव करेंगे और उसकी फॉर्मेटिंग करेंगे, ठीक है। सो हमने ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे क्लिक करा। आ, ये कह रहा है sign in, sign up for free. So मैं इसको अभी स्किप कर देती हूँ। देखा, मैंने साइन अप करा और फिर मैंने उसको बैक कर दिया तो मेरा वो स्किप हो गया। अब मैंने क्या करना है, इस पर कुछ लिखना है। सो मैंने लिख दिया यहाँ पे my self.
My name is Ruchi and I live in Delhi. आपने इसमें जब आप प्रेस करेंगे तो जो आपके फ़ोन का टाइप कीबोर्ड है, जी बोर्ड कीबोर्ड, वही आएगा। जैसे आपके फ़ोन की सेटिंग्स होंगी कीबोर्ड की, वही सेम इसमें खुलेंगी। My hobbies are teaching, teaching, travelling etcetera. ठीक है, अभी हमने बेसिक फोर लाइंस लिख ली। अब हमें क्या करना है, इन फोर लाइंस को फॉर्मेट करना है। फॉर्मेट करने के लिए हम क्या करेंगे, आप देखिए कॉर्नर में यहाँ पे ये एरो बना हुआ है, तो हम इस एरो को क्लिक करेंगे। इस एरो को क्लिक करते ही इधर की तरफ जहाँ पे ये होम लिखा हुआ है, इसको क्लिक करते ही आपको जो आपके कंप्यूटर में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ऐप में, जो कंप्यूटर में हम एम एस वर्ड का सॉफ्टवेयर डालते हैं, उसमें जो ऊपर टैब्स दिखते हैं home, insert, draw, layout, review, view, वही सेम यहाँ पे दिखेंगे थोड़े से कंप्रेस्ड फॉर्म में, और ऑलमोस्ट सारे ही ऑप्शंस इसमें होते हैं। तो हम स्टार्टिंग करते हैं होम टैब से। इसमें कौन से ऑप्शंस होते हैं कि आपको अपने टेक्स्ट को font colour, highlight, bold, italic, उसका साइज चेंज करने के ऑप्शंस होते हैं। इस वाले टैब को यूज़ करने के लिए पहले हमने टेक्स्ट पे लॉन्ग प्रेस करना है, तो ये दो एरो आ जाएंगे। अब इसको आप सेलेक्ट ऑल कर लीजिए। मैंने इसको सेलेक्ट ऑल कर लिया। अब मुझे मान लीजिए इसका फॉन्ट बदलना है, कैलिब्री से मैंने इसका अहारोनी, which is my favourite font, मैंने देखिए ये बोल्ड हो गया, इसका फॉन्ट स्टाइल चेंज हो गया। इसमें जो फॉन्ट का साइज़ होता है वो आपका एट से लेकर सेवेंटी टू तक है, तो मैंने इसको थर्टी सिक्स करा। Now it's looking good. ठीक है, बोल्ड से और बोल्ड हो जाएगा, इटैलिक से थोड़ा सा इटैलिक, थोड़ा सा टेढ़ा हो जाएगा, अंडरलाइन से अंडरलाइन, स्ट्राइक थ्रू से वो स्ट्राइक थ्रू हो जाएगा जो हमें नहीं करना, तो हम इसको हटा देते हैं, अंडरलाइन भी हटा देते हैं। अंडरलाइन हमें खाली ये माई सेल्फ करना है, तो हम इसको अंडरलाइन कर देते हैं। ठीक है, हम माई सेल्फ को ही हाईलाइट कर देते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है हाईलाइट का, आप ये देखिए, सो मैंने हाईलाइट करा, जो सा कलर हम चूज़ करेंगे यह उसी कलर का हाईलाइट कर देगा। सो हमने इसको पहले सेलेक्ट किया and then we go to highlight and we choose yellow colour. Fine. Font colour, अगर आपको इसका फॉन्ट कलर चेंज करना है माई सेल्फ का, तो हम फॉन्ट कलर पे गए और हमने इसका कलर रेड कलर कर दिया। सो देखिए रेड कलर हो गया। क्लियर Formatting से जो भी मैंने Formatting अभी करी है वो सब colour, highlight, size, font type, वो सब हमारा रिमूव हो जाएगा। फॉन्ट Formatting से वन मिनट, फिर से जाते हैं हम। फॉन्ट फॉर्मेटिंग वही सेम है, Superscript, Subscript, ये सब एक एक टैब के उसके अंदर जो ऑप्शंस है उन सब की डिटेल्स कैसे उसको यूज़ करना है ये आपको ऊपर आई बटन पे मिल जाएगा। मेरी जो दूसरी वीडियोस है जिसमें मैंने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड बताया हुआ है, आप उसमें से देख सकते हैं। अगर जल्दी में बताऊं तो Superscript, Subscript जैसे हम फॉर्मूला लिखते हैं ऊपर नीचे लिखने के लिए, उसके लिए यूज़ होता है। उसके बाद है ये हमारा बुलेट्स। जैसे भी मान लीजिए मैंने इसको अपने कंटेंट्स को मैंने बुलेट्स में डालना है, तो मैंने यहाँ पे बुलेट्स लिया और जो सा मैंने स्टाइल चाहिए वो मेरा बुलेट आ गया। नंबरिंग से जो सा मैं नंबरिंग दूंगी वो आ जाएगा। इंडेंटेशन, उसके बाद है ये पैराग्राफ की इंडेंटेशन, लेफ्ट राइट। तो जैसे मैंने माई सेल्फ को क्लिक करा और इसको मैंने सेंटर लाइन कर दिया। पैराग्राफ Formatting, जब आप पूरा पैराग्राफ लिखेंगे तो लाइन स्पेसिंग, टेक्स्ट स्पेसिंग, इस सब के लिए यूज़ होता है। स्टाइल्स, वही टेक्स्ट को आप जो लिख रहे हैं, जैसे मैंने हेडिंग वन कर दो या कोई और स्टाइल कर दो। सो, मैं अभी इसको हटा देती हूँ क्योंकि मैंने अपना कस्टम स्टाइल लगा रखा है माई सेल्फ पे। सो माई सेल्फ का मैंने इसको सेलेक्ट करके इसका साइज़ मैं बड़ा कर देती हूँ। इसका साइज़ मैं कर देती हूँ माई सेल्फ का ही thirty six and highlight. One minute, I again select, highlight yellow and फिर से सेलेक्ट किया, font colour red and make it bold, underline, fine. And इसको मुझे क्या करना है, सेंटर लाइन करना है अपने पेज में। सो मैं यहाँ पे जाके इसको सेंटर लाइन कर देती हूँ, फाइन। सो हमारा होम टैब क्लियर हो गया। होम टैब में फाइंड है, इसमें आप फाइंड रिप्लेस भी कर सकते हैं। जैसे मैंने फाइंड करा लिव, स्पेलिंग रॉन्ग थी, L I V E, search का बटन दबाया तो देखिए इन्होंने हाईलाइट कर दिया कि लिव यहाँ पे लिखा हुआ है। अब सेटिंग पे जाएंगे तो आप replace, find and replace, match case, match word, ये सब भी कर सकते हैं। नेक्स्ट टैब है हमारा होम के बाद इंसर्ट। इंसर्ट में मान लीजिए आपको कोई टेबल, कोई पिक्चर, कोई शेप, कोई लिंक, कोई comment, header, footer, equation, footnote, end note, यह सब आप इंसर्ट कर सकते हैं। आपको इनके बारे में डिटेल्स ऊपर मैं एक दो वीडियोस के लिंक दूंगी अपनी, उनसे आपको मिल जाएगा। जैसे मान लीजिए मैं अभी आपको एक टेबल इंसर्ट करके दिखाती हूँ। मैंने यहाँ पर गई and so I go here and I click on insert a table. तो देखिए ये मेरी टेबल आ गई। अब मुझे इस टेबल को क्या करना है, उठा के कहीं और रखना है।
देखिए मैंने इस टेबल को यहाँ रख दिया। अब इस टेबल में हम चाहे जो मर्जी लिख सकते हैं, ठीक है। Split cell, style option, table styles, text rotation, autofit, ये सब आपके टेबल के अंदर के जो और ऑप्शंस हैं वो आ रहे हैं। Next option is draw. Draw में आपको कहते हैं ड्रॉ विद माउस और टच। अगर आप इसको क्लिक करेंगे तो देखिए आप माउस से भी कुछ ड्रॉ कर सकते हैं। मैं कोई कलर चूज़ कर लेती हूँ, ब्लू। सो देखिए, सो आपको जैसे माउस से ही कुछ लिखना है, हाई, आप वर्ड डॉक्यूमेंट पे माउस अपने टच से, अपने फिंगर से आप लिख सकते हैं, ठीक है। ड्रॉ विद माउस और टच, स्ट्रोक इरेजर मिटाने के लिए, देखिए मैंने इसको मिटा दिया। नेक्स्ट है पेन, आप पेन ले लीजिए, ठीक है। हाईलाइटर हाईलाइट करने के लिए, थिकनेस कैसी मोटी पतली चाहिए, इंक एडिटर कलर्स को एडिट करने के लिए। So it's very very simple. Draw के बाद है लेआउट। जैसे कि हमने अपनी पहली वीडियोस में करा था माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कि लेआउट को कैसे चेंज करते हैं, कितने तरह के लेआउट होते हैं, पेज का मार्जिन, टेक्स्ट का मार्जिन। अच्छा, मैं आपको पेज दिखाती हूँ पहले। देखिए ये आपका पेज है, जैसे मैंने इसको छोटा करा तो देखिए ये आपका पेज है, इस तरह से हमारा प्रिंट आउट लिखा आएगा, ठीक है। इसमें पेज ब्रेक, ओरिएंटेशन, मार्जिन, जैसे मान लीजिए मुझे अभी मेरा नॉर्मल है, मैं इसको नैरो कर देती हूँ तो सारा टेक्स्ट मेरा पेज के पास पास चला गया। मैं इसको वाइट कर देती हूँ तो ये बिल्कुल सेंटर में आ गया। साइज़ पेज का आपको कौन सा साइज़ लेना है, A four, A three, columns कितने हैं, पेज ब्रेक कितने हैं। सो इट्स वेरी सिंपल. आप जब प्रैक्टिस करेंगे, आपको इनको देखेंगे तो आपको समझ आता रहेगा। रिव्यू किसके लिए होता है? अगर आपको स्पेलिंग चेक करनी है, आपको बोलना है, स्मार्ट लुकअप करना है, बोल के चेक करना है। जैसे कि हम रिव्यू पे जाते हैं स्पेलिंग पे। सो देखिए इसने हमें बताया कि ये Ruchi, R U C H I, Ruchi, because Ruchi is not a English word, name है, तो इसकी डिक्शनरी में रुचि नहीं था तो इसने उसको एरर दिखा दिया। सो हम क्रॉस कर देते हैं। हम फिर से जाते हैं रिव्यू टैब पे। वर्ड काउंट, आप इसके वर्ड काउंट देखिए बता रहे हैं कि आपका एक पेज है, एक वर्ड है, five character with no spaces, ठीक है, जो हमने सेलेक्ट कर रखा है उसके बारे में बता रहा है। सो हम इसको हटा देते हैं सिलेक्शन। फिर से रिव्यू पे जाते हैं। आपको किसी टेक्स्ट पे कोई कमेंट देना है, जैसे मुझे रुचि पे कमेंट देना है, सो मैं यहाँ पे कमेंट भी लिख सकती हूँ। हाय हेलो, मैंने यहाँ पे लिख दिया hi and I this done, ठीक है। तो देखिए ये मेरा कमेंट बना आ गया, रुचि के ऊपर कमेंट हाई लिखा हुआ आ गया, ठीक है। जब मैं क्लिक करूँगी इस पर तो मेरा गेस्ट यूज़र हाई कितने बजे कितने टाइम पर लिखा है वो आ गया।
सो रिव्यू में हमने ऑलमोस्ट सारे ही ऑप्शन हैं, just very very easy to use. अगर कोई आपके डॉक्यूमेंट को रिव्यू करता है, कोई मिस्टेक्स आती हैं, एक्सेप्ट, रिजेक्ट, ट्रैक चेंजेस, यह सब आप इसमें कर सकते हैं। Last option is view. View आपको इसको मोबाइल व्यू देखना है, print layout, zoom in, zoom out, आप वो सब कर सकते हैं। सो, कैसी लगी है? आशा करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। हम होम पे जाते हैं फिर से, आपको मैं लास्ट टाइम में डॉक्यूमेंट दिखाती हूँ। अब हमें क्या करना है, इसको डॉक्यूमेंट को सेव करना है। क्लोज कर दिया हमने इसको। सेव करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए ऊपर डॉक्यूमेंट थ्री लिखा रहा है, कैंसिल करिए। हम यहाँ पर जाते हैं, नाउ यहाँ पे हमने जो थ्री डॉट्स थी हमने वहाँ पे क्लिक करा और इसको करा हमने सेव एज। वो कह रहे हैं किस लोकेशन पे आपको सेव करना है। सो डॉक्यूमेंट थ्री का नाम हटा के हमने इसको लिखा माई सेल्फ थ्री लिख देती हूँ और मैं इसको दिस डिवाइस कर देती हूँ। मेरे डिवाइस में ही डॉक्यूमेंट्स फोल्डर में मैं इसको सेव कर देती हूँ। देखिए ऊपर पहले डॉक्यूमेंट लिखा आ रहा था, अब माई सेल्फ लिखा आ गया। सो थ्री डॉट्स में आप यहाँ पे जाके शेयर एज पीडीएफ कर सकते हैं, सेव, सेव एज, प्रिंट, उसकी सेटिंग्स चेंज करना, और you can share it also. So मैंने शेयर करा, शेयर एज अटैचमेंट और शेयर टू वन ड्राइव, जैसा आपको सही लगे। शेयर एज अटैचमेंट डॉक्यूमेंट के फॉर्म में या पीडीएफ की फॉर्म में, मैंने इसको डॉक्यूमेंट की फॉर्म में शेयर करना चाहती हूँ। तो जो हमारे ऑप्शन होते हैं व्हाट्सएप, टेलीग्राम, मेल्स, आपके जूम, प्रिंटर पे शेयर, वो सब आपके खुल गए हैं, आप इनमें यहाँ पे सेंड कर सकते हैं। ठीक है, इससे आपको सर्च हो रहा है। प्रिंट, अगर आपका प्रिंटर अटैच है आपके फ़ोन से तो आप प्रिंट भी कर सकते हैं। एंड ये हमारा हो गया। अब हमने इसको क्लिक करा, इसको हम बैक आए, देखिए ये माई सेल्फ थ्री हमारे रिसेंट पे आ गया। ओपन करेंगे हम क्लिक करके, तो फिर से हमारा ये ऐसे ही खुल रहा है। आशा करती हूँ आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो में हमने जैसा आज ये माई सेल्फ का तीन चार लाइंस बनाई है, हम फ़ोन पे रिज्यूम बनाना सीखेंगे या फिर हम और भी अच्छी चीज़ें सीख सकते हैं, जैसे कि फ़ोन पर हम एक टेबल बनाना सीख सकते हैं और एडवांस टेबल जिसमें हम टेबल के सारे ऑप्शंस कवर करेंगे। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you.